लेकिन भैया ये जो जिससे हमारे पंगे चल रहे हैं, ये भगवान है ग्रोजा का। इससे खतरनाक ग्रोजा चलती मैंने आज तक ना देखी। आधी गोली में नॉक कर दिया मेरे को, आधी गोली में। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े Pubg mobile gameplay में। और भैया इस मैच में Nade god नेट गॉड के भी गॉड पहुँचे होंगे। भैया मैं तो बिल्कुल आखिर में पाँव पे पाँव पे गिर गया था उनके, भगवान थे वो नेट के। खैर वो Nade god वगैरह थोड़ा आगे मिलेंगे। और इस मैच में यार ग्रोजा वालों से भैया जो ही पंगे होते हैं, देखने लायक बिल्कुल ऐसा लगेगा भैया क्या खेल रहा है ये, इससे खतरनाक ग्रोजा कोई चला ही नहीं सकता। आगे आगे देखो गलत सीन बढ़ते जाएँगे। फिलहाल पोचंकी आए हैं
बहुत है। ये है ना।
और यहाँ पर।
और ये बेचारा कोने में छुप के रिवाइव रिवाइव खेल रहा था। भैया को लगा जैसे मैं आऊँगा दरवाजे में तब गोली चलाएँगे, लेकिन बाहर से ही पकड़ा गया, साइड से बिल्कुल बढ़िया एंगल मिलता है। और देखो जब ये कूद के उछल कूद करने लगता है, मेरे को लगा भग गया ये, ये उसैन बोल्ट की आत्मा इसी के पीछे आ जाएगी, ये गायब होने वाला है यहाँ से। मैं आगे भग रहा हूं तो इसको पकड़ने के लिए, अरे सामने ही बैठा पड़ा होता है, टीपीपी की आत्मा आ गई थी उस पर। खैर देखो यहाँ आगे पे पंगे अभी बहुत जोर से चल रहे थे, हम तीनों की तीनों बिल्कुल ढीठ की तरह इस घर पे घुस गए और यहाँ पे लूटबाजी मचाने लगता हूं मैं फिलहाल।
केकड़ा आ गया भाई, भैंस का।
पूरा वो देख, दो दो बंदे।
भाई तुम्हें केकड़ा मार देगा।
क्या ओ अंदर चले। नहीं नहीं मरता भाई वो गन ही नहीं है इसके ऊपर ये बोल रहा हूँ।
और ये केकड़े भी बिल्कुल ढीठ और बेशरम है, बिन बुलाए मेहमान की तरह कहीं पे भी पहुंच जाएंगे। होते ना रिश्तेदार पहुंच गए घर पे, सेम वही सीन है।
तो बाजू में भी आ गया है। एक इस घर में भी है।
और मेरे को लग रहा था यार लोग अभी भी उस बड़े घर पे बैठे होंगे, लेकिन ये लोग बिल्कुल बगल वाले कमरों में आ गए हैं, अलग-अलग कमरे ले लिए इन्होंने, फैल चुके हैं बिल्कुल। खैर यहाँ पे समूहबाजी हो जाती है और मैंने बोला भैया भगो, सीधा अंदर भगो।
भाग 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 भाग। दरवाजा बंद कर दिया यार मुंह के सामने भाई, क्या बंदा है ये। दरवाजा बंद करके चला गया भाई।
हाँ क्यों? अबे किल्ले किल्ले।
भाई ये तो नूब अपनी अपनी मौली से चल के आया ये। ये तो नूब था ये, अपनी मौली से चल के आया है।
एक यहाँ पर है एक यहाँ पर भी है।
Watch out!
वो पीछे वो दे रहा और इधर आजा राइट आजा राइट आजा।
क्या होती यार? राइट ही आ रहा हूँ।
लेफ़्ट आजा।
नेड नोड है तो फेंक दे अंदर। अबे कैसे मार रहा है?
और कवर में होके भी अपनी पेटी बनवाना, कोई हमारे भाई से सीखे कैसे, ये भी एक कला है, कैसे कर लेते हैं लोग।
मैं तो उधर ही आ रखा हूँ भाई तू तू उधर ही खड़ा रहेगा मैं कहाँ से आऊँगा?
और यहाँ पे पेटी बनने के बाद आपस में लड़ाई भिड़ गई, एक दूसरे पे एग्जाम डलने चालू हो जाते हैं, भैया तुम्हारी गलती है। खुद वहां पे हमारे भाई खड़े रहते हैं वहां ओपन में, वो चला देता है गोली, डाल दी उसने पेटी, उसके बाद लड़ाइयां भिड़ जाती हैं। खैर अब देखो उसने पेटी डाली है, बदला तो लेना पड़ेगा, बगैर बदला लिए कैसे काम चलेगा। तो हाँ यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कूदते हुए और आगे बढ़ जाता हूँ। अब देखो मामला ऐसा है, यहाँ ऊपर भी बंदा बैठा पड़ा है और मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा होता, तो यहाँ पे डेढ़ क्यों लगाना पड़ेगा। उठाता हूँ मैं स्मोक और छत पे फेंक देता हूँ, ऊपर फेंक देता हूँ, क्या पता काम आ जाए।
तुम्हें ही तकलीफ़ हो जाएगी।
या। ठीक है लास्ट बचा है अब।
एम सिक्सटीन वाले।
और यहाँ पे ये एम सोलह वाला बेशरम बंदा अभी तक न रुका, न जाने कितने घंटों से ये खिड़की पे बैठा है, जब हम उससे लड़ाई नहीं कर रहे फुल गोली चलाता है। अब देखो अब बारी है उससे लड़ाई करने की, अभी के लिए गायब हो चुका है। मैं यहाँ से भगता ऊपर में, ना वो प्री फायर देता है, ना ही कुछ, ना ही शकल दिखाता है। तभी गोली चलाएंगे जब इनसे लड़ाई ना हो रही हो। जैसी इनकी बारी आई छुप के बैठ गए। खैर कभी तो शकल दिखाएगा वो।
वो रहा ना
वो तो रहा।
और देख रहे हो कैसे बॉट चुराने के लिए शकल देख रहा होता है, सीधा नोक देता हूं मैं। खैर देखो जहां तक मेरे को पता है ये वो एम सोलह वाला बंदा नहीं था, उसको पकड़ने चलते हैं जरा।
चले।
घुस बैठ जो अंदर।
और आखिरकार इसकी पेटी डली जाती है, कटाकट चलाया जा रहा है एम सोलह एम सोलह, ये नहीं कि जाके ढंग की गन ढूंढ लो, नहीं भैया को एक ही घर पे बैठ के घंटों तक एम सोलह जो चलानी थी। अब देखो यहाँ पे मेरे को अभी तक एम फोर ना मिली होती, अरे एम फोर जरूरी है जिंदगी में, सकारिल चलानी पड़ रही है, लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं। खैर देखो पोचंकी खाली हो चुका था, ठीक ठाक किल मिल चुके थे अपने को, खुश था मैं काफी था इतना। पोचंकी यार वैसे आजकल बिल्कुल खत्म जगह हो गई है, कैंपिंग होती है, ज्यादातर टाइम ढंग की लड़ाई होती नहीं है, लेकिन इस बार ठीक ठाक थी। खैर यहाँ पे देखो ये बड़ी छिपकली जा रही आ गया है ना, तो मैंने सोचा एक बार पीछा कर लेता हूँ इसका, हाँ पूंछ से दूर रहूंगा, क्या पता कोई और मिल जाए यहाँ पे, किल तो मिलेगी अपने को कम से कम।
नेक्स्ट वाले में होंगे। ले उड़ा दिया उसने गाड़ी फोड़ दी।
ये तो लो गाड़ी फोड़ दी। क्यों चीख रहा है? पागल हो गया क्या?
और देखो जिस दिन पहले गॉड जिला आया था भैया फुल जोश था ज़िंदगी में। गॉड जिला ये गॉड जिला वो इसके पीछे मैं पड़ा हुआ था, बिल्कुल पूंछ पे हमला कर रहा हूँ, कभी कभी मुँह पे ग्लाइडर दे दिया। लेकिन देखो जैसे जैसे टाइम बीत जाता है इसकी ये जो चिंगाड़ है अरे कान पे चुभने लगती है, बिना मतलब चिल्लाता रहेगा। पचास किलोमीटर दूर हो गई है उसके बाद भी भै भै इसकी इसकी चीख नहीं रुकती। न जाने क्यों उसके ऊपर से इन्होंने लॉबी में भी भर रखा है। आएगा वहाँ पे शकल दिखाएगा, चिल्लाएगा और वापस पानी में चल देगा। बहुत अजीब सीन है इसके, कभी कभी कान पे चुभती आवाज। खैर वो सब हटाओ, तुम्हारे भाई के पंगे होने वाले हैं ग्रोजा वाले से। अरे देखो आगे कतई मजा सा आ जाएगा।
राइट में।
ओ भैंस की टैंट मरेगा तू तो।
अब यहाँ पे मैं बैठा तो बग्गी के पीछे हूँ, संभल के बैठना चाहिए। अरे मेरे कद्दू का संभलना, मैं बोलता हूँ ले चलो बग्गी को।
ओ राइट ओ लेफ़्ट में है। भाई
अब देखो मेरे को पता है ग्रोजा बहुत ज्यादा खतरनाक बंदूक है, लेकिन भैया ये जो जिससे हमारे पंगे चल रहे हैं ये भगवान है ग्रोजा का। इससे खतरनाक ग्रोजा चलती मैंने आज तक ना देखी। आधी गोली में नॉक कर दिया मेरे को, आधी गोली में। मेरे को खबर हुए इससे पहले जमीन पे नॉक पड़ा था मैं बिल्कुल।
जल गया। बच गया। नेट डाल रहे हैं।
ये तो गया।
मैं बच चुका हूँ। अबे अंदर
और देखो ग्रोजा वाले ने बहुत बढ़िया ग्रोजा चलाई, बहुत ही बढ़िया। लेकिन इस बार मैं भी अपनी गन चलाता हूँ। यहाँ पे मैंने बंदूक चलाई और सबसे पहले मैंने पेटी डाली उस ग्रोजा वाले की। मैंने मैंने कसम खा ली थी, मैंने बोला भैया इसके बाद भले ही ठिल जाऊँ मैं, गेम प्ले ना बने, लेकिन इस ग्रोजा वाले को पकड़ के पेलूंगा। देख रहे हो पूरे चौड़ में आगे पहुँच गया था। ग्रोजा थी उस पर चौड़ भी थी, लेकिन उतना काफी नहीं था। आखिर में पेटी बन गई। खैर यहाँ पे ये नकली फेक डॉक्टर वाला ये हेलमेट पहन के मैं नेटबाजी कर रहा हूँ।
हम हम भी आए क्या?
पूरा लेटा हुआ।
हम भी नेट आया है।
नाइस।
और अब सबसे पहले जाके उठाते हैं ग्रोजा को, जरा हील कर लेते हैं पहले, उसके बाद ग्रोजा उठाएंगे। यही वो बंदा था, कहते ग्रोजा को क्या खतरनाक चला इसने, मानना पड़ेगा। बिल्कुल न जाने कितनी गोली इनने सर पे मारी, मेरे को पता भी ना चला। और मैं सीधा जमीन पे धैड़ नॉक। मेरे को लग रहा था रिवाइव रिवाइव बहुत दूर की बात है, खत्म है मामला, नहीं बचने का मैं। लेकिन जैसे तैसे तुम्हारा भाई जिंदा बची जाता है। अब देखो ये जंगली छिपकली यहाँ भग गया था, इनने अपना पूंछ मार मार के ये तोड़ दिए, जमीनें तोड़ दी हैं, ये बिल्डिंग को तोड़ दिया है। और इन टूटी बिल्डिंगों पे होते हैं कैंपर वगैरह, क्योंकि बिल्डिंग टूटने से पहले तो भैया गॉडजिला आ जाएगा, सबकी फटी रहती है, लेकिन टूटने के बाद लिट्टे होते हैं लोग यहाँ।
निकालो ग्रोजा।
आजा फिर।
हम यहीं चल रही क्या?
हाँ जल्दी आ भाई, पेल दिया उसने।
डैम भाई दिन से। ये वाली फिनिश डाल दिया क्या इसने?
ड्रॉप पे मारा होगा। और ये दो बंदे ड्रॉप पे मारे।
यहाँ पे किसी इंसान की किल चोरी हो चुकी है। आगे इस बंदे ने लेट के बाईस से अरे दो बंदों की पेटी डाल दी और वहां पे गॉडजिला दूसरे बिल्डिंग तोड़ रहा है। न जाने क्या ही जानवर है ये। खैर जो भी हो, यहाँ से देखो मैं गाड़ी उठाता हूँ और गाड़ी यहाँ पे मैं पचास बार बदलता हूँ। पहले ये गाड़ी बदली, उसके बाद बैठे हम इस दूसरी सपोर्ट्स कार में, उसके बाद मैं आगे जाके तीसरी बदलने वाला होता हूँ, लेकिन उतने में ही
अच्छा माँ
बंदे आगे ध्यान चार। तीन ज़्यादा है।
भाई।
अब यहाँ पे मैं दो चीज कर सकता था, हो अल्लाह करते हुए बाहर चल जाता, ओपन में गोली चलाता, लेकिन देखो जिस हिसाब से ये गोली चला रहा था, मेरे ख्याल से मेरे को नॉक दे देता वो, और क्या पता गाड़ी चढ़ा देता मेरे ऊपर। मैंने बोला भैया शांति शांति रखनी पड़ेगी यहाँ पे। शांत होके बिल्कुल मैंने निकाली ग्रोजा और बोला बेटा टीपी पी लो बैठ के, बस और कुछ नहीं करना। मेरे को पता था ये गाड़ी ठोकेंगे, जैसे ही उन्होंने गाड़ी ठोकी मैंने इन्हें ठोकना चालू किया। खैर देखो अपने को सपोर्ट्स कार वगैरह छोड़नी पड़ती है, तेल की कमी थी शायद, और आगे सपोर्ट्स कार का पीछा कर रहे हैं हम।
भाई ग्रोजा मार। भाई भगा रहा है भाई लौंडा गाड़ी।
कहाँ गए?
ये देख ले। उसने मोड़ दी।
कहाँ गया? <laughs> भाई उसकी सुपर कार थी भाई।
पूरे डिसएडवांटेज भी दे दी भाई पूरी गाड़ी।
और ये तो अपनी गाड़ी चलाने वाले हैं। भैया जी ने डिसएडवांटेज दे दिया, कतई ज़मीन पे गाड़ी पेल मारी। वो तो अच्छा हुआ ये लोग आए नहीं आगे, नहीं तो बिल्कुल पिटाई होती। अरे बुरी तरह से पेला जाता, बहुत बुरी तरह से। लेकिन बढ़िया हुआ ये लोग अंदर कैंपिंग करने घुस चुके पीछे। एक बंदा गाड़ी फोड़ रहा है और एक बंदा छोटे घर पे बैठा है।
उतरा।
और यहाँ पे बंदा डगमगाता है और उसके साथ साथ मेरा स्प्रे भी डगमगा गया। सस्ता है क्योंकि खैर जो भी वो बंदा भगते भगाते अंदर गया है तो पकड़ते हैं जरा।
अबे बात कर कमीनी लड़की है वो।
हेलो? अच्छी लड़की? हेलो अच्छी लड़की? हेलो?
और देख रहे हो भाई की बिल्कुल बातचीत कैसे बदल सी गई। जैसे पता चला यहाँ पे कोई लड़की है, लड़की को नॉक किया है, भैया जी कतई तमीज में आ जाते हैं, तमीज से बात करते हैं बिल्कुल।
हेलो भाई मैं लियोड बोल रहा हूँ।
आगे एक गाड़ी है टूटी गाड़ी। उसके पीछे लेटा हुआ है तो दिख जाएगा।
ये
यार।
और ज़िंदगी में बेसराम सांपों की बिल्कुल कमी नहीं है। उसका टीममेट अंदर ठिल गया, वो लड़की थी या फिर एंजल प्रिया वाला सीन था, मेरे को नहीं पता, बेटी बन गई उसकी। ये बचाने के लिए उड़ता भी नहीं, लेटा पड़ा। इसने बोला अरे लड़की गई कद्दू लेने, उसको फ़र्क नहीं पड़ता। उसने बोला भैया ज़िंदगी बसनी चाहिए अपनी। और नॉक पड़ा है वो वहाँ पे अभी, लेकिन मेरे को ऐसे पेल ही दिया था उसने। खैर हील करता हूँ मैं पहले।
अच्छा अच्छा वो भाई कैंप है यार वो।
पीछे भाग रहा है।
एपेक्स एपेक्स टावर बोल दो यार। सामने पेड़ पे बंदा है पेड़ पे बंदा है पेड़ पे।
मर गए क्या? हाँ मर गए।
और मैंने सोचा था यार वो जो सांप है अब बाहर जाऊँगा थोड़ा गालीबाजी करता हूँ, अरे सांप बन के बैठा है, बेसर बेशर्मी दिखाऊँगा उसे उसकी। लेकिन उतने में उसका टीममेट यहाँ पे आ जाता है इस पेड़ के बगल में, नजारे ले रहे भाई। आगे सीन क्या चल रहे पता नहीं उसे खबर, मैं अंदर से देख रहा हूँ इसे, उसको खबर ही नहीं है, होश खबर ना है बिल्कुल, उसके अपने ही सीन चल रहे हैं। खैर देखो यहाँ पे मैं ब्रिज में आता हूँ, सीन ऐसा होता है आगे ब्रिज पे कैंप लगा होता है। क्या मैं कैंप को तोड़ पाता? अरे कद्दू का मेरा पीछे ये केकड़ा फंस गया, पीछे पड़ गया बिल्कुल। तो मेरे को गाड़ी लेके यहाँ ऊपर आना पड़ता है। कसम से इन केकड़ों ने बहुत परेशान किया है। आपका क्या ख्याल है इन केकड़ों के बारे में, मेरे को कमेंट पे जरूर बताना। खैर इस बंदे को देखो।
ओ भाई ये तो ज़मीन के अंदर चले गया ये ज़मीन के अंदर से आ रहा है भाई मारिए इसको।
अच्छा ज़मीन के अंदर गया वो? कौन पता है जरा।
की गोली मार के ले। वो देख उल्टी गिर फिर।
और देखो लोग किल चुराते हैं दूसरे लोगों की, मैं केकड़ों की किल चुरा रहा हूँ यहाँ पे। हमारे भाई ने पूरी मेहनत करके केकड़े की ऐसी तैसी की और आखिर की दो रोजा की मैं गोली चलाता हूँ और केकड़े को मैंने पेल लिया। काश केकड़े की भी किल मिलते यार, चालीस क्या सौ किल कर देता मैं यहाँ बैठ के, हर एक कैंप पे घुस के पेटी बनाता। लेकिन ऐसा होता नहीं और केकड़े बस परेशान करने आते हैं। खैर देखो यहाँ पे छोटा ब्रिज कैंप खत्म हो चुका है, आगे मेरे ख्याल से बड़ा ब्रिज कैंप लगा है। एक आध गोली चला के मैं डैमेज तो देता हूँ, लेकिन फिलहाल के लिए कोई नॉक ना हो पाया।
ऐसे ही बोल रहा है यार ऐसे ही टाइम पास कर रहा हूँ। उसके पास शॉटगन है अभी तक what the fuck
और ये लोग न जाने कौन से सस्ते नशे करके खेलते हैं, मेरे को नहीं पता क्या चल रहा है आगे, लेकिन मेरे ख्याल से उस बंदे पे शॉटगन पड़ी थी। अरे भैया आखिर के दस बारह बंदे बाकी हैं, शॉटगन कैसे पड़ी हो सकती है किसी पे?
भाई तू
भाई पच्चीस किल क्या है? हाथ की मैल है ऐसे ही हो जाते हैं।
पच्चीस किल हाथ की मैल है। अरे भैया हलवा नहीं बन रहा है यहाँ पे कि मैं हलवा पलट रहा हूँ वहां तवे में और हाथ पे मैल लग गया, चलो साफ कर लेता हूँ, मजाक थोड़ी चल रहा है इधर। पच्चीस किल करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़े यहाँ पे, ऊपर से केकड़े केकड़ों ने दिमाग खराब कर रखा है, उसके ऊपर से वो गॉड जिला वो चिल्लाता रहेगा, वो छिपकली किसी दिन चप्पल से पेलने वाला हूं मैं उस छिपकली को, मरेगा नहीं वो। लेकिन लेकिन हमारे भाई न जाने किसको ऑल पे हाथ की मैल बोल रहे होते हैं, लेकिन सच्चाई बहुत अल-, बहुत ज्यादा अलग है सच्चाई। किस्मत ना हो तो भैया उतरते ही उतरते ही पेटी बन जाती है। खैर देखो यहाँ पे ज्यादा बंदे बाकी नहीं थे, तीन बंदे बाकी थे, मैं था चौड़ में, लेकिन चौड़ निकालने के लिए ये लोग पहुंच जाते हैं यहाँ पे।
भाई नहीं सुन पाएगा वो तुम्हें नहीं सुन पाएगा। माइक कैसे खेलेगा ब्रो?
भाई कार आ गई।
कॉल पे कैसे सुनाई देगी तुम्हें आवाज़?
तीन बंदे। भाई तेरे सामने नेट दे रहा है।
भाई कैसे मिस कर दिया हेड?
दोनों नेट दे रहे हैं तेरे सामने। भाई क्या चटक बंदे थे ये।
इनकी पेटी बन गई, नहीं तो मैंने ऐसे बिल्कुल माथा उनके पाँव पे पट पटक देना था, बिल्कुल माथा मार देता मैं उनके पाँव पे। अरे भैया यो थे असली Nade god. देख रहे हो यहाँ पे मैं एडब्ल्यू एम चला रहा हूँ, ग्रोजा चला रहा हूँ, हलवा नहीं चल रहा है यहाँ पे, खतरनाक गन है दोनों, बिल्कुल बेस्ट गन चला रहा हूँ। ये लोग क्या कर रहे हैं, दोनों के दोनों ओपन रास्ते पे खड़े होके नेड़बाजी कर रहे हैं। मेरे ख्याल से यार इनके ज्यादातर पंगे ना कैंपरों से होते होंगे, जो लोग इधर उधर करते नहीं। मैंने बोला बेटा घुस के घुस के पेटी बनाओ इनकी, इससे पहले नेट फट जाए, क्योंकि Nade god थे वो, क्या पता फाड़ देते नेट। मैं घुसता हूँ आगे, दोनों के दोनों नेट पकड़ के न जाने क्या कर रहे हैं। एक की तो ओम से पेटी बनाई और बाकियों को ऐसे पकड़ लिया। खैर इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो इतने ही, बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इन दो Nade god के लिए, अरे मेरे लिए मत करो, इन दो नेट के भगवानों के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। पेल दो लाइक के बटन को। पाँव छूना भूल गया मैं, पाप चढ़ेगा मेरे को, पाँव छूना था मेरे को इनके, क्या पता मेरे नेट सुधर जाते। लेकिन आज जाते जाते एक लाइक ठोकते हुए जाना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले, सस्ती कमेंट्री और, और भी गलत सीन के लिए। तो कल मिलते हैं यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।
भाई क्या चटक बन।